Delhi excise policy case में गिरफ्तार Arvind Kejriwal की Aam Aadmiparty में इन दिनों काफी अफरा तफरी का माहौल बना हुआ है, जहां aap पार्टी के चमचे अपने आप को गिरफ्तारी से बचाने के लिए पार्टी का साथ छोड़ते नजर आ रहे हैं। दरअसल जब से शराब घोटाले के किंग पिन यानी कि Arvind Kejriwal ने कोर्ट में यह खुलासा किया है कि Vijay Nair Delhi excise policy में Atishi Marlena और saurabhbhardwaj को रिपोर्ट करता था, तब से Aam Aadmiparty में ज्यादा बवाल मचा हुआ है। जहां पहले इस बात के कयास लगाए जा रहे थे कि Arvind Kejriwal अगर दिल्ली के सीएम पद से इस्तीफा देते हैं तो Atishi और saurabhbhardwaj का सीएम बनने के लिए नाम सामने आया था। अब उनके ऊपर ही ed के गिरफ्तारी के तलवार लटक रही है। खुद Atishi ने खुलासा किया था कि ed उनके तीन और नेताओं को भी गिरफ्तार करेगी और उस लिस्ट में Atishi ने अपना नाम भी शामिल किया था। पर सोचने वाली बात यह है कि इससे पहले Atishi और saurabhbhardwaj ने ऐसी कोई भी बयानबाजी नहीं की थी कि उनको ed गिरफ्तार कर सकती है। लेकिन जब कोर्ट में Arvind Kejriwal ने कबूल किया कि शराब घोटाले में Atishi और saurabhbhardwaj भी शामिल है, तब से दोनों में अपनी गिरफ्तारी को लेकर बेचैनी बढ़ती नजर आ रही है। और अब ये भी साफ हो चला है कि दिल्ली की सीएम पद से दो नाम तो अब हट चुके हैं, जो इससे पहले सीएम पद की रेस में थे, वो अब बाहर हो चुके हैं। इस बीच Atishi के खिलाफ झूठे बयान देने पर भी bjp ने उनके खिलाफ नोटिस जारी किया है। लेकिन अब इस बात की चर्चा भी तेज है कि Arvind Kejriwal से मिलने के लिए sunitakejriwal को कोर्ट से परमिशन मिली थी कि वो अपने पति kejriwal से ed की कस्टडी में मिल सकती है और तभी से kejriwal और उनकी पत्नी ने एक ऐसा दांव चला था जो sunitakejriwal को दिल्ली का सीएम बना देता। लेकिन इन सब के बीच फिर sunitakejriwal के सामने अब Sanjay Singh नाम का रोड़ा सामने आ गया है और अब पूरी aapgang में इस बात को लेकर हलचल काफी तेज है कि Sanjay Singh अब Aam Aadmiparty की जिम्मेदारी उठाएंगे। ऐसे में Arvind Kejriwal की पत्नी का सीएम का पत्ता कट होने की संभावना सबसे ज्यादा है, क्योंकि Arvind Kejriwal के जेल जाने से aap पार्टी की गैंग इस बात पर अड़ी है कि Arvind Kejriwal ही जेल से सरकार चलाएंगे, पर ऐसा हो पाना मुश्किल नजर आ रहा है। दरअसल एलजी वीके सक्सेना ने इस बात के पूरे पूरे संकेत दे दिए हैं कि Arvind Kejriwal जेल से सरकार नहीं चला सकते। तो ऐसे में अगर Arvind Kejriwal अपना इस्तीफा देते हैं तो इस बात की चर्चा तेज है कि sunitakejriwal को aap पार्टी की गैंग सीएम पद के लिए अपना उम्मीदवार नहीं चुनने वाली। तो ऐसे में Aam Aadmiparty में बगावत के बादल भी मंडराते नजर आ रहे हैं। अब देखना होगा कि Sanjay Singh और sunitakejriwal के बीच चल रहे इस ड्रामे की असलियत जब सामने आएगी तब Arvind Kejriwal की इस पर क्या प्रतिक्रिया होगी।